हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज के वीडियो में मैं आप लोगों को जो भी थ्योरी पेपर्स हैं आप लोगों को दो तरह के होते हैं, एक न्यूमेरिकल होता है, दूसरा हो जाता है थ्योरी। तो जो थ्योरी पेपर्स हैं आप लोगों के, जैसे कि ये वाला है, कुछ लोगों में Business Management के नाम से होगा, कुछ लोगों में प्रिंसिपल ऑफ Business Management के नाम से है। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों का ही सिलेबस सेम है बिल्कुल, चाहे वो Business Management हो, चाहे वो प्रिंसिपल ऑफ Business Management या फिर प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट हो, तो उसका सिलेबस आपका सेम ही है। तो यहाँ पर जो आज मैं इसका स्टार्ट कर रही हूँ, चैप्टर वाइज आप लोगों को अलग अलग वीडियोज़ मिलती रहेंगी। इसके अलावा और भी किसी सब्जेक्ट पर अगर आप लोग चैप्टर वाइज थ्योरी हो या फिर न्यूमेरिकल हो, अगर वीडियो चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे मुझे कमेंट कर दीजिएगा कि आप किस सब्जेक्ट पर थ्योरी की वीडियोस चाह रहे हैं या न्यूमेरिकल की भी, तो मुझे कंफर्म हो जाएगा कि आपको आगे कौन सी वीडियोस चाहिए हैं। अब यहाँ पर इसको स्टार्ट करने से पहले आप लोग एक काम करिएगा कि एक आप लोग कॉपी बना लीजिएगा अपनी नोट्स की, जिसमें जो भी मैं चैप्टर आप लोग को पढ़ाती जा रही हूँ तो उसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं बता रही हूँ उसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। इससे ये होता है कि जब आपका एग्ज़ाम होने वाला होगा तो वहाँ पर सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या होंगे आपके ऑलरेडी नोट डाउन होंगे, तो रिवीजन में आप लोग को ईजी रहेगा। वैसे मैं आप लोग को इसका रिवीजन भी कराते चलूँगी। और कुछ लोगों में पेपर जो हो रहा है, कुछ यूनिवर्सिटीज़ में एम हो रहा है, कुछ में डिस्क्रिप्टिव हो रहा है। तो अगर आपका एम पेपर है तो उसकी भी वीडियोज़ मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड हैं और आगे भी आएंगी। और अगर आपका पेपर डिस्क्रिप्टिव हो रहा है तो किस तरह से आपको क्वेश्चंस लिखना है, कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये सब भी मैं आप लोगों को इसकी एक अलग वीडियो भी आएगी और साथ में इसमें भी चैप्टर वाइज बताती चलूँगी। तो चलिए पहला चैप्टर स्टार्ट करते हैं। किसी भी सब्जेक्ट में आप जब स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले उसकी मीनिंग होती है कि वो सब्जेक्ट है क्या, उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं, उसका स्कोप क्या है, क्षेत्र क्या है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों आप उसे पढ़ रहे हैं या आगे उसका यूज़ क्या होगा, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो सबसे पहले इसमें जो आपका आता है मैनेजमेंट, यानी कि प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट या फिर Business Management में मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट और प्रोसेस, कि मैनेजमेंट होता क्या है। तो सबसे पहले एक सिंपल सी लैंग्वेज में इसे समझ लेते हैं। एक होती है आपकी बुकिश लैंग्वेज जो कि थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है। एक होता है आपका commerce में आप जितने भी पेपर्स पढ़ रहे हैं, जितने भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, वो आपकी रियल लाइफ से ही जुड़े हुए होते हैं, कुछ भी अलग से नहीं होता है। अगर आप उसको प्रैक्टिकली लेकर के समझेंगे ना तो बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए उसे समझना, उसके कॉन्सेप्ट को समझना। तो यहाँ पर मैनेजमेंट की बात हो रही है, तो मैनेजमेंट क्या है सबसे पहले ईजिली उसे समझ लेते हैं हम लोग। नॉर्मल भाषा में क्या बोलते हैं, किसी भी चीज़ को मैनेज करना। मैनेज करना क्या हो जाएगा, कोई भी काम जो हम कर रहे हैं उसको अच्छे से अच्छे ढंग से हम कैसे करें जिससे कि उसके जो रिजल्ट हों वो बेहतर हों और अच्छे हों, वही हो जाता है हमारा मैनेजमेंट या फिर उस चीज़ को मैनेज करना। तो वही चीज़ आपके मैनेजमेंट में भी है। अब जब बात Business Management की आ रही है, व्यवसायिक प्रबंध की आ रही है, तो व्यवसाय का किस तरह से अच्छे से अच्छा प्रबंध किया जाए कि उसके जो परिणाम हों, जो रिजल्ट हों, वो बहुत अच्छे हों, तो वो हो जाता है आपका व्यवसायिक प्रबंध। अब आ जाते हैं इसमें कि इन्होंने क्या बताया है कि प्रबंध क्या है। तो किसी भी सब्जेक्ट की अगर बात की जाती है तो उसमें आ जाती हैं दो चीज़ें, एक तो हो जाती है उसकी संकुचित डेफिनेशन, एक हो जाती है विस्तृत। आपको पता होगा एक संकुचित क्षेत्र होता है हर सब्जेक्ट का, एक हो जाता है विस्तृत। तो जो संकुचित क्षेत्र होता है उसमें क्या बताया जाता है, उसमें प्रबंध को बताया गया है कि एक दूसरे से कार्य कराने का एक तरीका है। और जो विस्तृत में है आपके डेफिनेशन, उसमें दे रखा है कि प्रबंध जो है बताता है कि किस तरह से जो मानवीय व्यवहार हैं उनमें आपस में समन्वय स्थापित करके उनसे अच्छे से अच्छे ढंग से काम करवाया जा सके और अच्छे से अच्छे परिणाम प्राप्त किए जा सकें। तो ये हो गया प्रबंध का अर्थ। अब आते हैं डिफिनेशंस पर। तो टेलर की डिफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैनेजमेंट में टेलर बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे आप इनका scientific management भी पढ़ेंगे। तो इन्होंने जो डिफिनेशन दी थी वो हो जाती है, प्रबंध ये जानने की कला है कि आप क्या करना चाहते हैं और तत्पश्चात यह देखना कि कार्य सर्वोत्तम एवं सर्वाधिक मितव्ययी विधि से किया जाता है। तो उन्होंने बताया है कि प्रबंध को एक कला माना है इन्होंने, एक आर्ट है। आर्ट क्या होती है कि कार्य, आर्ट में ये बताया जाता है कि काम कैसे करना है अच्छे से अच्छे ढंग से, ठीक है। उसके बाद ये देखना कि कार्य अच्छे से हुआ है या नहीं हुआ है, और उसके बाद जो भी कार्य किया जा रहा है वो इस ढंग से किया जाए कि उसमें क्या हो कि वो कार्य क्या हो, मितव्ययी हो। ये चीज़ हो जाती है जो टेलर ने बताई है। उसके बाद जो दे रखी है जोसेफ एल मैसी की, तो भी मैंने जो बताया था आपको संकुचित वाली कि प्रबंध दूसरे व्यक्ति से कार्य संपन्न कराता है। इसी तरह आपकी और डिफिनेशंस भी दे रखी हैं, तो आप लोग इसमें से दो या तीन डिफिनेशन ज़रूर याद कर लीजिएगा। जो एग्जाम में आपका पूछा जाता है कि मीनिंग बताइए, तो मीनिंग के साथ साथ क्या होता है, डिफिनेशन भी लिखी जाती है और प्लस में उसकी विशेषताएं भी लिखी जाती हैं। तो जब भी आपका क्वेश्चन आया करे कि किसी चीज़ का अर्थ बताइए, तो उसके साथ साथ उसकी दो, कम से कम दो डिफिनेशन लिखा करिए और साथ में उसकी विशेषताएं भी लिखा करिए, इससे मार्क्स अच्छे मिलते हैं। तो हम प्रबंध की जो मैनेजमेंट है उसकी जो सबसे उपयुक्त परिभाषा है उसे देखते हैं। तो उस परिभाषा में कहा गया है कि प्रबंध एक उपक्रम के निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु नियोजन, संगठन, निर्देशन, नियंत्रण द्वारा मानवीय और भौतिक संसाधनों के समन्वय व सदुपयोग से संबंध रखता है और इस रूप में प्रबंध विज्ञान और कला दोनों हैं। तो उन्होंने जो डिफिनेशन दी है सबसे अच्छी डिफिनेशन है। ये जो सारी डिफिनेशन दे रखी हैं उसी का समझ लीजिए एक सारांश है, उसकी एक समरी है। तो इसमें क्या कहा गया है कि आपको पता होगा कि कोई भी जो इंस्टीट्यूशन है, कोई भी organisation है, उसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट होते हैं वो गोल्स होते हैं, लक्ष्य होते हैं। बिना उद्देश्य के आप कोई भी काम नहीं कर पाएंगे। जो भी आप कर रहे हैं, जैसे आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आपका भी कुछ उद्देश्य होगा ना कि अच्छे मार्क्स लेकर के आगे कुछ भी करना है, आप सीए बनना चाह रहे हैं या बैंक में जाना चाह रहे हैं, और बहुत से कोई ना कोई आपका उद्देश्य होगा। इसी तरह से एक अगर हम organisation की बात करें तो उसका भी सबसे पहला गोल होता है, कोई लक्ष्य होता है, सबसे पहले वो निर्धारित करता है और उसी को गोल को प्राप्त करने के लिए नियोजन किया जाता है, संगठन, निर्देशन और नियंत्रण। आगे आप लोग पढ़ेंगे, सारे चैप्टर्स अलग-अलग हैं और ये मैनेजमेंट के क्या हैं, कार्य भी हैं, तो आगे आप लोग इनको डिटेल में पढ़ेंगे। तो उन्हीं के सबका समन्वय स्थापित करके अच्छे से अच्छे ढंग से काम कराया जाता है, इसलिए प्रबंध को विज्ञान और कला दोनों कहा इसलिए प्रबंध को विज्ञान और कला दोनों कहा जाता है। तो ये सबसे उपयुक्त डिफिनेशन है। अब आ जाते हैं प्रबंध के लक्षण अथवा विशेषताओं पर। जो पहली प्रबंध की विशेषता हो जाती है, प्रबंध उद्देश्यपूर्ण है, मैनेजमेंट इज पर्पसफुल। कोई भी सब्जेक्ट है उसका कोई ना कोई उद्देश्य ज़रूर होता है, मैंने पहले ही आपको बताया था। प्रबंध का भी होता है, क्या होता है, जो भी उपक्रम है, जो भी इंस्टीट्यूशन है, जो भी organisation है, उसके जो उद्देश्य हैं, जो पर्पस है, उसके जो गोल्स हैं, उन गोल्स को प्राप्त करना ही क्या हो जाता है, प्रबंध का भी उद्देश्य होता है। उसे प्राप्त करने के लिए प्रबंध क्या करता है, स्ट्रेटजी बनाता है, पॉलिसीज़ बनाता है। आप आगे आप लोग इसे भी पढ़ेंगे कि प्रबंध की जो व्यवरचना होती है या प्रबंध की जो नीतियाँ होती हैं वो क्या होती हैं। नेक्स्ट आ जाता है, प्रबंध सामूहिक प्रयासों का समन्वय है। प्रबंध में एक चीज़ ध्यान रखिए, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात हो रही है तो ऑर्गेनाइजेशन कोई संगठन कोई एक अकेला व्यक्ति नहीं चला सकता। उसको चलाने के लिए क्या होता है, व्यक्तियों का एक समूह होता है, एक ग्रुप होता है, जो मिलकर जब कार्य करते हैं तभी कार्य अच्छे ढंग से हो पाता है। तो यहाँ पर एक सिंपल सा समझ लीजिए, जैसे कि आप एक क्रिकेट टीम ही होती है, कोई अकेला व्यक्ति क्या मैच जिता सकता है? नहीं जिता सकता। तो क्या होता है, जो उसके इलेवन प्लेयर्स होते हैं वो सब मिल के जब अच्छे से अच्छा खेलते हैं तभी तो वो टीम जीतती है। इसी तरह से किसी ऑर्गेनाइजेशन में भी होता है कि जो भी उसके में काम कर रहे व्यक्ति हैं, जब सबका गोल सेम होता है और उस गोल को पाने के लिए, अचीव करने के लिए सब मिल के काम करते हैं, तभी क्या होता है, जो लक्ष्य होंगे, जो गोल्स होंगे, उन्हें प्राप्त किया जा सकता है या फिर हासिल किया जा सकता है। तो यही क्या हो जाता है कि सामूहिक प्रयासों का समन्वय है। नेक्स्ट आ जाता है प्रबंध मानवीय तथा भौतिक संसाधनों के सदुपयोग से संबंध रखता है। आपको पता होगा जो एक ऑर्गेनाइजेशन होती है उसमें दो तरह के जो संसाधन होते हैं, रिसोर्सेज होते हैं। ना ही अकेले मशीनरी से क्या उत्पादन हो जाएगा अगर मशीनरी चलाने के लिए कोई नहीं होगा, और अगर व्यक्ति है और मशीनरी ही नहीं सही है तो फिर क्या उत्पादन कर पाएंगे, वो भी नहीं हो सकता। तो दोनों जो मिल के काम करेंगे अच्छे ढंग से तभी काम हो पाएगा। नेक्स्ट है प्रबंध एक विशिष्ट प्रक्रिया है। प्रबंध सार्वभौमिक है, मतलब क्या है, यूनिवर्सल है। इसका क्षेत्र यूनिवर्सल मतलब ये है कि इसका क्षेत्र है जो है, इसका स्कोप जो है सिर्फ किसी व्यावसायिक उपक्रम यानी कि किसी ऑर्गेनाइजेशन, किसी फैक्ट्री, मिल, इन्हीं तक ही सीमित नहीं होता। प्रबंध क्या होता है, हर क्षेत्र में होता है, हर स्कोप में होता है। एक सिंपल सा एग्जाम्पल ले लीजिए, आपके घर में शादी हो रही होती है किसी की, वो भी तो पूरी ऑर्गेनाइज की जाती है, उसमें भी तो मैनेजमेंट होता है, सब कुछ आप पहले से डिसाइड करते हैं, प्री प्लानिंग होती है, उसी के अनुसार ही सारा काम किया जाता है, तभी तो काम अच्छे ढंग से हो पाता है। तो वो क्या है, वो भी तो मैनेजमेंट ही है। इसी तरह से और भी विशेषताएं दे रखी हैं। प्रबंध एक आर्थिक तंत्र है, प्रबंध विभिन्न स्तरीय प्रशासनिक कार्य है, प्रबंध साधारणतः स्वामित्व से भिन्न होता है, प्रबंध कला विज्ञान दोनों है। स्वामित्व से भिन्न होता है, इस चीज़ को समझ लीजिए। स्वामित्व से भिन्न मतलब ये होता है कि अगर एक छोटे हम व्यवसाय की बात कर रहे हैं, जैसे कि एकल व्यवसाय होता है ना, सोल बिजनेस होता है, तो वहाँ पर ये चीज़ रहती है कि एक अकेला व्यक्ति ही प्रबंध और स्वामी दोनों होता है, ओनर भी होता है, मैनेजर भी होता है, उसी को मैनेजिंग भी कर रहा होता है। लेकिन जब हम बड़े व्यवसाय की बात करते हैं, जैसे पार्टनरशिप में आ जाइए, कंपनी में आ जाइए, तो वहाँ पर क्या होता है, मैनेजर अलग होता है, ओनर अलग होता है, एक ही व्यक्ति पूरा बिजनेस नहीं हैंडल कर सकता बड़े स्तर पर, तो वहाँ पर मैनेजर और जो ओनर है दोनों अलग-अलग होते हैं। प्रबंध कला और विज्ञान दोनों है। ये क्वेश्चन अलग ही आता है आपका कि प्रबंध कला है या विज्ञान सिद्ध कीजिए, या बताइए कि प्रबंध कला है या विज्ञान, या दोनों है, स्पष्ट कीजिए। इस तरह का क्वेश्चन आता है। अगर एमसीक्यूज हैं तो भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रबंध कला है या फिर विज्ञान है। तो ये हो गया आपका प्रबंध की परिभाषा, अर्थ और उसकी विशेषताएं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। बेसिक है, ज़्यादातर ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए अब नेक्स्ट आगे देखते हैं इसमें। अब आ जाते हैं प्रबंध के कार्यों पर। तो जो प्रबंध के कार्य हैं वो दो तरह के, एक हो जाते हैं प्राथमिक यानी कि प्राइमरी और दूसरे हो जाते हैं सहायक यानी कि सेकेंडरी। तो जो प्राथमिक कार्य होते हैं वो कौन से हो जाएंगे, जो प्राइमरी हैं वो हो जाता है नियोजन, संगठन, नियुक्तियाँ, अभिप्रेरणा, निर्देशन, संप्रेषण, नियंत्रण और समन्वय, ये सारे समझ लीजिए आगे क्या है, इसके चैप्टर्स भी हैं। इसमें जब आप आगे पढ़ेंगे तो सारे चैप्टर्स आप अलग अलग डिटेल में पढ़ेंगे। यही सब हैं प्रबंध के कार्य भी, और ये है प्रबंध के प्राथमिक कार्य यानी कि प्राइमरी। अच्छा, ये सारे कार्य जो भी आपने अभी पढ़े हैं वो सब कार्य सिर्फ कार्य नहीं होते, वो समझ लीजिए एक तरह की प्रोसेस भी है, प्रबंध की प्रक्रिया भी है। क्वेश्चन कभी-कभी ये पूछता है कि प्रबंध के कार्यों को बताइए, और साथ में कभी-कभी ये भी पूछता है प्रबंध की प्रक्रिया क्या होती है। तो जब प्रबंध की प्रक्रिया यानी कि मैनेजमेंट प्रोसेस की बात अगर कर रहा है तो वहाँ पर जो उसके कार्य है ना वही उसकी प्रोसेस भी हो जाते हैं। सबसे पहले उसमें क्या किया जाएगा, नियोजन करता है। नियोजन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। पहले नियोजन में क्या होता है, इसको अगर इंग्लिश में बोलते हैं तो ये planning हो जाता है। planning में क्या आ जाता है, सबसे पहले का फर्स्ट स्टेप है। इस planning में का मतलब हो जाता है कि भविष्य में हमें जो कुछ भी करना है उसकी पहले से ही पूरी तैयारी कर लेना, उसकी योजना बना लेना, वो हो जाता है नियोजन। नियोजन में आप पहले से डिसाइड कर लेंगे कि आपकी योजना क्या है, किस तरह से आपको कार्य करना है, क्या-क्या चीज़ें आपको चाहिए हैं और आपका लक्ष्य क्या है। उसके बाद आप जो है उसी के अनुसार क्या करेंगे, व्यक्तियों को अपॉइंट करेंगे, नियुक्त करेंगे, तो उसमें संगठन हो जाएगा। जब नियुक्त करेंगे तो आपका क्या हो जाएंगे, वो नियुक्तियाँ हो जाएंगी। फिर आ जाता है उन जो जो भी व्यक्ति आपने नियुक्त की है उनको क्या करेंगे, निर्देश देंगे, निर्देशित करेंगे, डायरेक्टिंग करेंगे, उनका नेतृत्व करेंगे जिसमें आप लीडर होंगे और वो सब क्या करेंगे, आपको असिस्ट करेंगे, आपके पीछे चलेंगे। उसके बाद आ जाता है कि अगर वो व्यक्ति सही ढंग से कार्य नहीं कर रहे हैं या अगर कर भी रहे हैं तो आप उनसे और अच्छे ढंग से कार्य करना चाह रहे हैं तो क्या करेंगे, अभिप्रेरित करेंगे, motivation करेंगे उनका। फिर आ जाता है संप्रेषण। संप्रेषण तो सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप जो भी चीज़ें आपको दूसरे व्यक्तियों से करानी है, जैसे कि आप एक हो जाता है अधीनस्थ, दूसरा हो जाता है वरिष्ठ। तो वरिष्ठ क्या होते हैं, अधीनस्थ सबॉर्डिनेट्स जो होते हैं, जो उनके अंडर में काम कर रहे हैं, उन तक अपनी सूचनाओं को पहुंचाना, इन्फॉर्मेशन देना, कोई मैसेज पहुंचाना, और साथ ही जो भी आपके सबॉर्डिनेट्स हैं, जो अधीनस्थ हैं, वो भी क्या करते हैं, आप तक ऐसे कोई कोई शिकायत है या कोई सुझाव है, सजेशन है, ये सब चीज़ें पहुँचाने के लिए, तो उसमें संप्रेषण आ जाता है। संप्रेषण क्या होता है, जब दो व्यक्ति आपस में एक दूसरे को कोई भी विचार है, संदेश है, कोई तर्क है, एक दूसरे को कन्वे करते हैं, एक दूसरे को भेजते हैं, प्रेषित करते हैं, तो वो हो जाता है संप्रेषण। उसके बाद आ जाता है, उसके बाद आ जाता है नियंत्रण व समन्वय। नियंत्रण कंट्रोल हो जाएगा, समन्वय कोऑर्डिनेशन हो जाएगा कि जो भी व्यक्ति काम कर रहे हैं आपस में, उनका एक साथ आपस में समन्वित होकर एक दूसरे के साथ मिल करके काम करना ज़रूरी होता है और उनके कामों पर नियंत्रण रखना भी ज़रूरी होता है, नहीं तो सही ढंग से काम नहीं हो पाएगा। इस तरह से ये पूरी प्रबंधकीय प्रक्रिया कंप्लीट होती है, यानी कि मैनेजमेंट प्रोसेस। ये मैंने शॉर्ट में आपको समझा दिया है सबके बारे में कि कौन क्या होता है और किस तरह से ये प्रोसेस माना जा रहा है, क्योंकि एक के बाद दूसरा काम शुरू होता है, दूसरे के बाद तीसरा। तो इस तरह से ये क्या हो जाती है, पूरी एक कंप्लीट प्रोसेस हो जाती है। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आप ये वाला फिगर ज़रूर बना दीजिएगा, अच्छा फिगर है, उससे मार्क्स आपको अच्छे मिलेंगे। एग्जामिनर देखते ही आपको समझ जाएगा कि आपको पूरे इसके बारे में अच्छे से नॉलेज है। तो ये हो गए प्राथमिक कार्य और साथ में ये हो गया आपका एक प्रक्रिया या फिर प्रोसेस। इसको मैं डिटेल में ज़्यादा नहीं बता रही हूँ क्योंकि आगे आपको सारे चैप्टर्स अलग अलग जब पढ़ने होंगे तो वहाँ पर चैप्टर वाइज मैं आपको एक एक चीज़ की डिटेल बताती रहूँगी। यहाँ पर मैंने शॉर्ट में आपको समझा दिया इसकी प्रोसेस भी और इसके कार्य भी। अब आ जाते हैं इसके जो सेकेंडरी काम है, जो उसके द्वितीय कार्य हैं उन पर। तो इसमें जो पहला हो जाता है नवाचार, इनोवेशन करना। इनोवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, आज के मार्केट की समझ लीजिए नीड है। चीज़ें वही होती हैं, थोड़ी सी पैकिंग चेंज कर दी जाती है, उसका थोड़ा सा आपको वो ऊपर से उसकी जो एडवर्टीजमेंट है ये सब चीज़ें चेंज कर दी जाती हैं और चीज़ें वही होती हैं। आपको लगता है कि कुछ नया है, कुछ अलग है और आप उसको फ़ौरन परचेज़ कर लेते हैं, फ़ौरन बाई कर लेते हैं। वही चीज़ हो जाती है नवाचार, कुछ नया लाना, कुछ नए तरीके से लाना, वो हो जाता है नवाचार। तो ये काम किसका है? आज के टाइम में मैनेजमेंट का ये भी काम है कि जो भी प्रोडक्ट बना रहा है वो कंपनी या कोई भी फैक्ट्री, उसको और कैसे नए नए ढंग से मार्केट में लाया जा सकता है या उस प्रोडक्ट में भी और कितनी वैरायटीज़ लाई जा सकती है। एक अगर सिंपल सा मैं उदाहरण आप लोगों को लेकर बताऊं, जैसे कि डेटॉल आता है मार्केट में, आपने डेटॉल सोप का ऐड देखा होगा ना, तो उसमें क्या होता है, एक ओरिजिनल के नाम से आता है, एक आपका सेंसिटिव के नाम से आता है, एक हो जाता है स्किन केयर वाला, और भी बहुत से हैं जो डेटॉल के सोप आते हैं। एक बार आप जो है उस पर डालकर सर्च करिए गूगल पर तो आपको बहुत से टाइप के मिल जाएंगे जो डेटॉल सोप्स आते हैं। तो क्या हो जाता है, तो एक ये इनोवेशन ही तो है। सबसे पहले ओरिजिनल आया, उसके बाद उसमें नई नई चीज़ें, जैसे कि पता चला उनको कि मार्केट में और भी चीज़ों की ज़रूरत है, नीड है, या कस्टमर और भी चीज़ें डिमांड कर रहे हैं, तो क्या हुआ, अलग अलग तरह की चीज़ें उन्होंने उसी भी उसी सोप में प्रोवाइड कराई। तो वही हो जाता है इनोवेशन या फिर नवाचार। फिर आ जाता है प्रतिनिधित्व करना, रिप्रेजेंटेशन। जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनकी मीटिंग्स होती हैं, उसमें बैठकें होती हैं, तो उसमें भी भाग लेने का काम कौन करता है, प्रबंधक यानी कि मैनेजर करता है, तो वो रिप्रेजेंटेटिव भी होता है। सौदेबाजी करना, निगोटिएशंस करना, इसमें आ जाता है कि जो भी आपने नियुक्तियाँ करी होती हैं, जो श्रम संघ होते हैं, ये सब चीज़ें जो होती हैं उनके साथ आपस में क्या होता है, थोड़ा सा मनमुटाव चलता रहता है या उनकी कुछ डिमांड्स होती हैं, मान सकते हैं या कुछ डिमांड्स को नहीं मान सकते हैं, तो वो सब चीज़ें उसकी निगोटिएशन से और सौदेबाजी में आ जाती हैं। ये हो जाते हैं सहायक कार्य। इसके अलावा भी आपके पास भी कुछ बुक्स होंगी, उसमें और भी कार्य दे रखे होंगे, क्योंकि प्रबंध का क्षेत्र बहुत व्यापक है, ठीक है, बहुत विस्तृत है, तो उसमें और भी आपके कार्य जो भी आपके बुक्स में भी दे रखे हों उसे भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा। इस चैप्टर में जो भी इंपॉर्टेंट था मैंने सब आपको पढ़ा दिया। अगर कुछ नहीं समझ में आया हो आपको या आपको कोई क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट करिएगा, या इसकी जो MCQs क्वेश्चन है एक बार वो सॉल्व करके देखिएगा तो आपको क्या होगा, इसका चैप्टर का बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि आपको कितना समझ में आया है। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं नेक्स्ट चैप्टर पढ़ाऊंगी। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिएगा, जिससे जो भी वीडियो मैं डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Thank you.